जीवामृत यूनित बैग में खराबी है ये है परेशानी के संकेत गैस नहीं निकल रही है तरल जीवामृत नहीं निकल रहा है उसकी जगह 10 से 20 लीटर गाड़ा घोल आ रहा है ये स्वनिर्मित समस्या है क्योंकि बैग आपूर्तिकर्ता ने हमें सपश्ट रूप से कहा था कि प्रति दिन 100 लीटर पानी निकालें और प्रति दिन 100 लीटर पानी डालें एक या दो दिन गायब होना कोई समस्या नहीं है लेकिन हुआ ये है कि हमारे पेड 15 अगस्ट से 30 अक्टूबर तक विश्राम अवधी में है इस अवधी में पानी नहीं डाला गया और इसलिए जीवामृत का उप्योग नहीं किया गया 15 सितंबर तक हमने जीवामृत निकाला और इसे भंडारन टैंकों में समग्रहीत किया जब तक कि सभी भंडारन टैंक भर नहीं गए एक महीने से अधिक समय से हमने जो किया वह दैनिक 5 से 10 किलोग्राम गाय खाद के साथ आउटपुट को इनपुट के रूप में वापस जोड़ दिया इससे अब अधिक एक आग्रता हो गई इसलिए यह अब घोल के रूप में है आज हम 100 लीटर पानी 5 लीटर चाच 5 किलो गुर 20 लीटर इम एक घोल डाल रहे हैं साथ ही एक सपताह तक हम केवल पानी डालने का प्रयास करेंगे उमीद है एक सपताह में ये समस्या हल हो जाएगी एक सपताह के बाद परिनाम अपडेट करेंगे आपका दिन शुब हो टेक केर तेंक यू बाई केका का प्रूट तेंक उपका प्रूप्रों रहे हो Still खफे हो नहीं के मैं Mus' का कै बादे हो झाल झाल